कैसे हो दोस्तों, उम्मीद है सभी लोग मजेदार होंगे। आज हमारे पास है realme narzo 60 Pro 5G। आज इस वीडियो में इस फोन का टॉप 50 प्लस अमेजिंग फीचर्स के बारे में बताऊंगा। ये वीडियो देखने के बाद बहुत आसानी से आपके फोन को इस्तेमाल कर पाओगे। इस फोन में कोई भी पर्सनल डॉक्यूमेंट्स को बहुत आसानी से प्राइवेट रख पाओगे और बहुत ज्यादा सिक्योर भी है। यहाँ पे डॉस वोल्ट का एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे आके एग्री वगैरह करना है और उसके बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स को आप सेव कर सकते हो, जैसे कि driving licence, PAN card, Aadhaar card वगैरह। कोई भी एप्लीकेशन को हाइड भी कर पाओगे इस फोन में। उसके लिए सेटिंग के अंदर आना है, प्राइवेसी का ऑप्शन दिखाई देगा, फिर से प्राइवेसी, हाइड ऐप का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे जो सारे एप्लीकेशन को हाइड करना चाहते हो सिलेक्ट कर लेना, सेटिंग के अंदर जाना, पासवर्ड क्रिएट कर लेना, सेट एक्सेस कोड दिखाई देगा। सेटिंग में आके कोई भी कोड आप डाल दीजिए आपके हिसाब से और सेव कर दीजिए, डन कर देना, कोई भी एप्लीकेशन हाइड हो जाएगा। मैं यहाँ पे अमेजन को हाइड करके रखा हूँ, देखिए अमेजन यहाँ पे दिखाई नहीं देगा। आपको अनहाइड करने के लिए फिर से यहाँ पे हाइड ऐप में आना पड़ेगा, या तो डायलर में आके जो नंबर आपने वहां पे इनपुट किया था वो नंबर यहाँ पे डाल देना और आप हाइड एप्लीकेशन यहाँ से ही डायरेक्टली देख पाओगे। सेम उसी तरीके से कोई भी एप्लीकेशन को पासवर्ड या फिंगरप्रिंट के मदद से सिक्योर कर पाओगे। सेम प्रोसेस है, प्राइवेसी के अंदर ऐप लॉक के अंदर पासवर्ड क्रिएट करना है, पासवर्ड प्रोटेक्ट कर दीजिए, दिखा ही नहीं देगा। जैसे कि क्रोम को मैं यहाँ पे पासवर्ड देकर रखा हूं, अभी देखिए जब मैं क्रोम को ओपन करने जाऊंगा मेरे से पासवर्ड पूछेगा। तो इस तरीके से आप सिक्योर कर सकते हो। कोई भी इमेजेस को अगर आप हाइड करना हो, सेम प्रोसेस है, गैलरी में जाके कर सकते हो या तो सेटिंग में ऑप्शन है। कोई भी पिक्चर के अंदर आ जाइए, थ्री डॉट के अंदर आइए, हाइड कर दीजिए, पिक्चर हाइड हो जाएगा। अब ये हाइड पिक्चर कहां से देखना है, हाइड पिक्चर चेक करने के लिए सेटिंग के अंदर जाइए, सेम प्रोसेस है, प्राइवेसी के अंदर आना है, प्राइवेट सेव का ऑप्शन दिखाई देगा, पासवर्ड वगैरह डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए इमेज एंड वीडियो के अंदर वही इमेज आ चुका है। ऐसा पब्लिक के ऊपर टैप करोगे, कैमरा को सिलेक्ट करोगे, पब्लिश हो जाएगा, हाइड नहीं रहेगा। सेम उसी तरीके से ऑडियो, कोई भी डॉक्यूमेंट्स या कोई भी फाइल को आप हाइड कर सकते हो। होम स्क्रीन में इस साइड से एक साइड बार खुल के आता है। देखिए यहाँ पे बहुत सारे शॉर्टकट और बहुत सारे एप्लीकेशन है। एडिट के ऊपर टैप करोगे बहुत सारे एप्लीकेशन को ऐड कर पाओगे, बहुत सारे शॉर्टकट को भी आप ऐड कर सकते हो। ये फीचर्स बाय डिफॉल्ट बंद रहता है। इनेबल करने के लिए सेटिंग के अंदर आना है, स्पेशल फीचर्स के अंदर यहाँ पे स्मार्ट साइड बार का ऑप्शन दिखाई देगा, इस फीचर्स को इनेबल कर देना। कई बार हम लोग बहुत सारे एप्लीकेशन को इस्तेमाल कर देते हैं और अचानक हम लोग होम बटन में प्रेस कर देते हैं। देखिए हमारे फ्रेंड कई बार रिसेंट मेनू में आने के बाद कौन सा चीज हम लोग यूज कर रहे थे सब कुछ चेक कर लेता है, लेकिन आपसे ऐसा नहीं होगा। देखिए जो पार्ट आपका प्राइवेट है उसके ऊपर टैप कर देना, उस एप्लीकेशन के ऊपर हाइड कंटेंट के ऊपर टैप करना, हाइड कंटेंट हो जाएगा। अभी अगर आप पासवर्ड देकर रखे हो तो जब तक आप लोग पासवर्ड नहीं दोगे तब तक ये ओपन ही नहीं होगा, ये प्राइवेट ही रहेगा। फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। अगर आप कोई भी एप्लीकेशन यूज कर रहे हो, रिसेंट मेनू में आने के बाद उस एप्लीकेशन के ऊपर टैप करके फ्लोटिंग विंडो के ऊपर टैप करोगे, देखिए ये मिनी विंडो है, सिंगल टैप करने के बाद फ्लोटिंग विंडो में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पे टैप करके कहीं भी मूव करवा सकते हो। यहाँ पे टैप करोगे फुल स्क्रीन में कन्वर्ट हो जाएगा और क्रॉस में टैप करोगे तो ये गायब हो जाएगा। देखिए कैमरा के चारों ओर एक लाइट ब्लिंक कर रहा है। इसको बहुत आसानी से आप लगा सकते हो। इसके लिए आप लोगों को एक एप्लीकेशन का जरूरत है, ring ring application, link description में मिल जाएगा, वहां पे जाके आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद ऐसा कुछ एप्लीकेशन आएगा, इसको इनेबल कर देना। देखिए यहाँ पे ऑफ रहता है, आप लोगों को ऑन करना पड़ता है इसको। रिंग रेडियस को आप ज्यादा या कम भी बहुत आसानी से कर पाओगे। मूवमेंट स्पीड को बड़ा या छोटा करके कहीं भी आप लोग यहाँ पे मूव करवा सकते हो। इतना ही नहीं, जो थिकनेस है आउटर लाइन थिकनेस को बड़ा या कम कर पाओगे। साथ ही में कलर को यहाँ पे सिंगल कलर है, आप ग्रेडियंट कलर रख सकते हो। आउटर लाइन कलर को क्या रखना चाहते हो वो भी यहाँ पे सिलेक्ट करके रख देना, आउटर लाइन कलर हो जाएगा देखने में, जो कि बहुत कूल लुक देता है। एमोलेड डिस्प्ले की वजह से इस फोन में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिलता है। इसको इनेबल करने के लिए सेटिंग के अंदर आना है, वॉलपेपर स्टाइल के अंदर आने के बाद ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के अंदर आना है और यहाँ पे आप लोगों को ऑलवेज ऑन डिस्प्ले दिखाई देगा, इसको इनेबल कर देना। नीचे में बहुत सारे शॉर्टकट है, कोई भी शॉर्टकट को आप लगा सकते हो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में, जो कि एक कूल लुक देता है। वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर और भी बहुत सारे बेहतरीन फीचर्स है, जैसे कि आइकन स्टाइल को आप बहुत आसानी से यहाँ पे चेंज कर पाओगे। साथ ही में कलर को भी आप लोग चेंज कर पाओगे। देखिए यहाँ पे जो कलर है ना, ब्लू कलर है, आप अलग अलग कलर भी ट्राई कर सकते हो, जो कि बहुत अच्छा लगता है। फिंगरप्रिंट का जो एनिमेशन है उसको भी आप लोग यहाँ से बहुत आसानी से चेंज कर पाओगे। देखिए तरह तरीके का स्टाइल दिया है। एज लाइटिंग के अंदर आओगे, जब नोटिफिकेशन वगैरह आएगा इस तरीके से कुछ लाइटिंग होगा, तो आप लोग यहाँ पे जो लाइट कलर है उसको सिलेक्ट कर सकते हो। जब आप लोग न्यू फोन खरीदते हो, battery percentage, internet speed meter show नहीं करता है, उसको इनेबल करने के लिए नोटिफिकेशन के अंदर साइड बार के अंदर आना है और यहाँ पे battery percentage, real time network speed, ये सब कुछ को इनेबल कर देना। ऊपर में दिखाई देगा कितना परसेंट बैटरी है या कितना स्पीड दे रहा है इंटरनेट, सब कुछ यहाँ पे ही दिखाई देगा। हमारे फोन में बहुत सारे नोटिफिकेशन आता रहता है, कई बार हम लोग क्लियर ऑल कर देते हैं, बाद में पता चलता है बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आया था जो हमने गायब कर दिए। इसको इनेबल करने के लिए नोटिफिकेशन स्टेटस बार के अंदर थोड़ा ही नीचे मोर सेटिंग के अंदर सबसे नीचे नोटिफिकेशन हिस्ट्री का ऑप्शन दिखाई देगा, इसको इनेबल कर देना। 24 आवर्स के अंदर जो सारे नोटिफिकेशन आएगा हर एक नोटिफिकेशन को यहाँ से ही चेक कर पाओगे। 3 फिंगर से आप स्क्रीनशॉट ले पाओगे, स्क्रॉल के ऊपर टैप करके आप लॉन्ग स्क्रीनशॉट ले पाओगे जितना तक चाहिए। डन कर देना, लॉन्ग स्क्रीनशॉट हो जाएगा। इस फोन का जो डार्क मोड है ना वो बहुत बढ़िया है। उसको इनेबल करने के लिए डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर यहाँ पे आपको डार्क मोड का ऑप्शन दिखाई देगा, इनेबल कर देना, टोटली डार्क हो जाता है। शेड्यूल में भी लगा सकते हो कितने टाइम से कितने टाइम तक आप लोगों को डार्क मोड चाहिए। इतना ही नहीं, आई कंफर्ट के अंदर आके आई कंफर्ट मोड को इनेबल कर देना। अगर आप रातों में फोन को ज्यादा इस्तेमाल करते हो ये फीचर्स आपको बहुत मदद करेगा। शेड्यूल में भी लगा सकते हो कितने टाइम से कितने टाइम तक आप लोगों को आई कंफर्ट मोड चाहिए। साथ ही में इसका जो ब्राइटनेस लेवल है उसको आप ज्यादा या कम भी कर सकते हो। होम स्क्रीन में डबल टैप करोगे स्क्रीन का जो लाइट है बंद हो जाता है, फिर से डबल टैप करोगे स्क्रीन का जो लाइट है वाइक अप हो जाता है।
बाय डिफॉल्ट ये बंद रहता है। इनेबल करने के लिए होम स्क्रीन में दो फिंगर से पिंच कीजिए, मोर के अंदर आइए, यहाँ पे आपको दिखाई देगा डबल टैप टू लॉक और सबसे नीचे यहाँ पे दिखाई देगा double tap to wake turn off screen। ये दो फीचर्स को इनेबल कर देना है। देखिए होम स्क्रीन में बहुत सारे एप्लीकेशन रहता है। एक हाथों में हम लोग जब फोन को इस्तेमाल करते हैं ये सारे एप्लीकेशन तक हमारा उंगली पहुंच नहीं पाता है। इसका एक सॉल्यूशन दिया है, इस साइड से स्वाइप करोगे या इस साइड से स्वाइप करोगे सारे एप्लीकेशन एक ही जगह में आ जाएगा और यहाँ से कोई भी एप्लीकेशन को सिलेक्ट कर लीजिए। ये भी बाय डिफॉल्ट बंद रहता है। इनेबल करने के लिए आप लोगों को जाना पड़ेगा मोर में और यहाँ पे दिखाई देगा आइकन पुल डाउन जेस्चर्स, यहाँ पे जाके इस ऑप्शन को इनेबल कर देना। इस फोन में कोई भी एप्लीकेशन को डुअल ऐप में कन्वर्ट कर पाओगे। उसके लिए आप लोगों को सेटिंग के अंदर आना है, एप्स के अंदर आना है। यहाँ पे आपको दिखाई देगा ऐप क्लोनर, यहाँ पे आके जो सारे सोशल मीडिया एप्लीकेशन रहेगा वो सारे एप्लीकेशन को डुअल ऐप में कन्वर्ट कर पाओगे। अगर आपके घर में कोई भी बच्चा फोन को ज्यादा इस्तेमाल करता है उन लोगों को किट मोड इनेबल करके देना। बेसिकली स्पेशल फीचर्स के अंदर यहाँ पे किट स्पेस का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे जो सारे एप्लीकेशन का परमिशन दोगे बच्चे सिर्फ वही सारे एप्लीकेशन यूज कर पाएगा। अगर आपके घर में कोई भी बुजुर्ग है उन लोगों के लिए सिंपल मोड है। स्पेशल फीचर्स के अंदर यहाँ पे देखिए सिंपल मोड का ऑप्शन दिखाई देगा। बेसिकली आइकन थोड़ा सा बड़ा बड़ा हो जाएगा और उन लोगों को देखने में थोड़ा सा आसान रहेगा और सिंपल जो सारे फीचर्स इंपॉर्टेंट है वही सारे फीचर्स सामने में रहेगा। इस फोन में कोई भी एप्लीकेशन के ऊपर टाइमर लगा सकते हो। देखिए यहाँ पे डिजिटल वेलबींग के अंदर आके डैशबोर्ड के अंदर आके कोई भी एप्लीकेशन को सिलेक्ट कर लीजिए। मैं यहाँ पे अमेजन को सिलेक्ट करता हूँ और ऐप टाइमर में आके ना मैं 30 मिनट सिलेक्ट कर देता हूँ। देखिए दिन में अमेजन को बस 30 मिनट ही यूज कर पाऊंगा, उससे ज्यादा अगर यूज करने जाऊं ऑटोमेटिकली एप्लीकेशन बंद हो जाएगा जब तक आप लोग यहाँ पे आके ऐप टाइमर को डिलीट नहीं करते हो। इस फोन में बहुत सारे जेस्चर्स फीचर्स भी देखने को मिलता है। उसके लिए एडिशनल सेटिंग के अंदर जेस्चर्स एंड मोशन के अंदर स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स का ऑप्शन दिखाई देगा। बहुत सारे ऑप्शन है। वो लिखोगे कैमरा पे नहीं जाएगा लॉक स्क्रीन में, वी लिखोगे टॉर्च लाइट इनेबल हो जाएगा। अगर डब्ल्यू लिखूंगा तो यहाँ पे देखिए लॉन्च रिकॉर्डर हो जाएगा। लेकिन मैं यहाँ पे चाहता हूँ अलग कोई भी एप्लीकेशन ओपन हो, जैसे कि मैं चाहता हूँ यहाँ पे कैलेंडर ओपन हो तो वो भी पॉसिबल है। यहाँ पे लॉक स्क्रीन में ना मैं डब्ल्यू लिखूंगा, थोड़े ही टाइम में देखिए कैलेंडर ओपन हो जाएगा। तो इसी तरीके से लॉक स्क्रीन का ये जो सारे शॉर्टकट है बहुत आसानी से यूज कर पाओगे। रेस टू वाइक देखने को मिल जाएगा। मान लो फोन ऐसा पड़ा है, अगर उठाते हो ऑटोमेटिकली स्क्रीन का जो लाइट है वाइक अप हो जाएगा। Left to ear to answer call, basically कोई भी इनकमिंग कॉल वगैरह आ रहा है फोन कान के पास लेकर आ जाइए, ऑटोमेटिकली कॉल रिसीव हो जाएगा। Flip to mute incoming call, कोई भी कॉल वगैरह आ रहा है फोन को पलट दीजिए, ऑटोमेटिकली जो कॉल है वो म्यूट हो जाएगा। एडिशनल सेटिंग के अंदर वन हैंड मोड का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। अगर आप एक हाथों से ज्यादा फोन को इस्तेमाल करते हो ये फीचर्स आपको बहुत मदद करेगा। असिस्टिव बल्ब का ऑप्शन दिखाई देगा, इनेबल कर देना, एक बल्ब जैसा खुल के आ जाएगा। टैप करोगे यहाँ पे देखिए बैक हो जाएगा। डबल टैप करोगे रिसेंट मेनू में आ जाओगे, टैप करके होल्ड करके रखोगे होम पेज में आ जाओगे। देखिए इसका जो सेटिंग है इसको चेंज करने के लिए असिस्टिव बल्ब के अंदर यहाँ पे टैप मेनू के ऊपर टैप करोगे, अभी टैप कीजिए, देखिए मेनू आएगा, कोई भी बैग या होम बटन वगैरह कुछ भी नहीं आएगा। देखिए शॉर्टकट आप चेंज भी कर पाओगे, जैसे कि यहाँ पे लॉक है, मैं चाहता हूँ लॉक के जगह में यहाँ पे वन हैंड मोड आ जाए। देखिए अभी वन हैंड मोड आ चुका है लॉक के जगह में। कैमरा के अंदर भी बहुत सारे फीचर्स देखने को मिलता है, लेकिन दोस्तों वीडियो बहुत लंबा हो चुका है तो उसके वजह से कैमरा का मैं डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा और मैं आप लोगों को बताऊंगा कैमरा में क्या कुछ फीचर्स देखने को मिलता है। वीडियो अगर अच्छा लगा हो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में।